सरुचा करके जियो गरम मसाला टी मसाला एक करी मसाला गुट मॉनिंग एवरिवान है पी थर्सडे आप सब को कैसे हो आप सब लोग आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे खुश होंगे ये देखो रोशनी सुबह का दूप और सुबह सुबह उठके ही आज सबसे पहले म करने के बार में जाओंगी जैसे कि आपको पता है मैं फूल करिदे के लिए चाते हूँ और मुझे अच्छा लगता है इस दिन आज बहुत टाइम भी लगता है पुजा करने में पूरी मंदिर की साफ सफाई करने होती है पूरा चेंज करना होता है सब को तो टाइक तो लगेगा इसको इधर पर लगाया है जाश टेंपोडरी क्योंकि इसके लिए चेंग की जरूरत है चेंग में हैं करेंगे तब ही यह और मैं पानी बानी डाल सकती हूं आदर्वाइस मेरा हाथ नहीं पहुचेगा इधर खड़े होके मुझे पानी देना पड़ेगा यह अम्मा बोलती थी यह दूध बॉइल होने के बाद यह सबसे उपर वाला लेयर जो होती है बॉइल होने के बाद वह बहुत जादा मेले का जो स्तर है जो लेर है वह बच्यों को देना चाहिए बहुत दिनों के बाद इस कप में मैं प्योंगी मिल्क इसी में मैं पीती हूं यहाँ पर आके यह कहीं पर छुप गया था चुप गया था अभी निकाल लिया उसको चलो से मैचिंग मैचिंग हो गया ना नेल हाँ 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 तो बीच में मार्केट भी गई थी और फूल फल वो सब लेके भी आ गई आते ही वो आठा गुंद के गई थी तो रोटी और यह देखो आलो की सबजी ही है आज का हमारा ब्रेक्पस्ट बनाना तो मैं लेके आई मार्केट में आज रेडी बनाना नहीं मिला रेडी मतलब आज जी के लिए नहीं मिला वो कल परसो के लिए मतलब कच्छा कच्छा था तो तो बनाना आज मिसिंग है तो चलो कर लेते हैं ब्रेक्पस्ट आना को भी दे देती हूं उनको भी दे देती हूं और फिर उसके बाद आगे बढ़ते ह जिन का खाम लंज के लिए सब जी बब जी बगएरा गटिंग करूंगी फिर उसके बाद नहां के सबसे पहले आज फुजा करूंगी पुजा करने में बहुत लेट हो जाती है तो फुजा पहले कर लूगी ठीक है पालक को एसे चोटी चोटी पीसस में चौप किया है आज क्योंकि आज पालक को मैं साक के हिसाब से बनाऊंगे सबजी के हिसाब से नहीं और यहाँ पर है cabbage क्यबज कर लिya है cabbage के सबजी बनेगी ये आनू के थी जो मैं बॉयल करती हूँ ये कोई सूप नहीं है ये गाजर और को बाल करती हूँ फिर इसके पाद नमाक और इसके साथ ब्लैक पिपर के साथ उसको दे देती हूं जिकना कम में हो जाए इतना ही अच्छा है और यहां पे आलू को कात लिया है इसके साथ बनाऊंगी यह टमाटा और मसाला डेडी करके रखी हूं नीचे फिश को मैंगेट करके रखी हूं फिश बनेगा और देख लिया यही सब बनेगा पहले मैं नहा के पुजा कर लेती हूं फिर उसके बाद कुकिंग स्टार्ट करों एक चीज़ देखो नीम्बू और पितामभई से धोने के बाद ऐसे पितल के और काशा के जो बरतन होते हैं इतना चमाकते रहते हैं मुझे बहुत अच्छा ल तो चोटे-चोटे काले-काले ऐसे किरे लगे इसको ड्राइ रूस्ट करके रखना पड़ेगा बट अभी के लिए धूप लगा देते हैं ना आनू की जिम्में में है यह जाल में एक भी किरा नहीं होना चाहिए ठीक है ठीक से देखबाल करो इधर बैठ जाओ धूप में डाल और बादाम दोनों मैंने धूप में दिया है हिला हिला के देखो अच्छा काम मिला है आनू को आसन को विच्छा लेती हूँ यह वाला आसन ना मैं बद्रिनात के जो माना गाओ है वहां से खरीदा था एक दम लास्ट काओ वहां पे लेडिस लोग सेल कर रहते हाथ से आदा महसे अपैं आपने लिए था और एक अम्मा के लिए है हमा फूजा करना बहुत पसंद करती थी थी ना आ अम्मा के लिए चलो चलो अभी पूजा स्टांट पुजा कर लिया है, फुजा फिनीश, अभी शान्ती, अभी शान्ती से मैं एक-एक करके खाना बनाओंगी, जैसे बहुत जादा खास-खास में बनाड़ी हूं, ऐसा तो कुछ नहीं है, बस सिंपल सा ही है, बट अभी मैं स्टार्ट करोगी, इसी बीच आहना एक बार आई औ तो चलो, राइस इधर चड़ा के गई थी, राइस ना बन चुकी है, तो अभी बाखी का खाना जटपट बना लेती है, फिश फ्राइच चल रहा है, ये लेको, और इधर ही, ये फ्राइच होने पे बार, इधर पे प्यांज लसुन अद्रफ का पेस्ट है, चिली के साथ, आपको चिली देखने को मिलेगा, I love चिली, तो इन सब के साथ एक बनेगा, इधर डाल अल्रेडी बन चुका है, साथ अभी बनाऊंगी, ये देखो हमारे बैंगलोर की चिली, और मेरे सबसे पसंदिदा सबजी, और इसके जो डंठल देखो, ने लंबे-लंबे, और इतना इतने दिनों के बाद, एक फूल देखने को मिला है, लेकिन वह भी ऐसे हिल गया, ऐसा रहना है, बट ऐसा हो गया, इसको अभी पानी देना, राइड राइस सेजन है ना, तो जल्दी-जल्दी सूल जात, होड़ असा पानी डाल देते हैं, ऐसे पानी डालो, और इसको ड्रेन होने देना है, इसको इदा दो मिनिट, फाइनली सारा खानाओं बन चुका है, और मैं आपको दिखाती हूँ, आ साख, साख को मैंने इस तरह से बनाया है, मतलब बनने के बार ना, उपर से पॉपी सीट ऐसे छिरग दिया है, यह भी बहुत अच्छा बनता है, और यह तो है उसको जो बॉइल वो है, डाल, मूंग डाल, मतलब रोस्टेर मूंग डाल को बनाया है, यह निचे है फिश का ल पालक साख, जो भाजा किया है, फ्राइ किया है, यह है डाल, यह है कैबेज, फिश, चत्नी, पापर मिसिंग है, क्योंकि पापर आज मैंने नहीं बनाया है, और यह चीज है, वो है गाजर, बॉइल गाजर, बाबू उखेते आए, आनु का प्लेट सबसे पहले, as usual, आनु उसके बाद उनकी मेटिंग बिटिंग खतम होगा, फिर हम दोनों भी खालेंगे, उसके साथ यह देखो, आनु इसको हिला हिला के देख रही है, आनु, इससे स्टार्ट करो, यह सबसे हिली है, टेस्टी भी, तम जबरदस्त, यह पता नहीं, यह क्यों ऐसे हिल गया, इसको कैसे सिधा करूं मैं, अरे सिधा हो जाओगा, दुखी मत हो, ऐसे सर उचा करके जियो, सर उचा करके जियो, ऐसे हमारी तरफ देखो, थोड़ा गाजर इसको भी दे दू, चल तू अपना गाजर खा, और भी गाजर अभी होने वाली है, आज एक चीज बनेगा गाजर खा, गाजर डेख का सद उपियोग करूंगी मैं, आना इधर बैठ के खाना खा रही है, गुद इवनिंग, हम लोग निकले हैं वाकिंग पे, आज कल ना हमारा एक नया नया आदत बना है, हम रोज ऐसे इवनिंग में टैल निकलते हैं, पहले आनू साइकलिंग करती थी, मैं वा हम दोनों एक साथ निकलते हैं बाहर और बहुत अच्छा लगने लगा है, घर लोटने के बाद एक एनर्जी एनर्जी फील होता है, अच्छा लगता है, तो हम दोनों रोज निकल पढ़ते हैं, फूल डेखो, बोगन विला, दुकान के सारे लाइट्स अन हो जाते हैं और अच्छा लगता है, यहाँ पर मैं ब्लाउज दिलने के लिए देती हूँ, यह है टेमपल, दाशन कर लो भगवान जी का, गरम मसाला, ठी मसाला, एप करी मसाला, इलाइची मसाला का है, इलाइची पाउडर, क्या बोला, का नरा नेम? इसको अनलोता है, आम इसको ताल शाष बोलते हैं बेंगाली में, आई ट्रितरा, आइ इसके, चलो, यह दो को मैं क्या लेके आई हूँ, आपको दिखाया न, वो काट रही थी, इसको कानदा में क्या बोला, नाटी नंगू ऐसा कुछ बोला, ताटी नंगू, ऐसा कुछ ब और बेंगाली में इसको हम बोलते हैं ताल शाष, तो इस टाइम पर यह मिलना शुरू हो जाता है, और आनुको बहुत पसंद है, आनुको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है, रुख जा, सबको दिखाऊ पहले, तो इसलिए मैं लेके आई हूँ, ताल शाष, आप भी दे और आना का बिस्कित बस, चलिए आपके साथ आज मैं शेयर करती हूँ, कि कैसे मैं अपनी तरीके से गाजर का हलवा बनाती हूँ, घी को थोड़ा सा गरम कर लिया है, और गाजर तो आपने देखा मैं छील रही थी, तो उसको कद्दुकस करके ऐसे गी के उपर डाल देनी ह और अच्छे से घी के साथ मिक्स कर लेना है गाजर को, मैंने यहाँ पे करीब 400 ग्राम गाजर लिया है, शायद मुझे जितना पता है, अब मुझे लग रहा है कि पूरा पूरा ही गाजर अगर मैं यहाँ पे यूज कर लेती तो बहुत अच्छा लगता, क्योंकि बहुत ज गाजर के साथ जैसे घी एक तम मिक्स हो जाए, फिर ढखके थोड़ी देर के लिए रखना है दो तिन मिनिट, दो तिन मिनिट के बाद ये देखो गाजर का जो पानी है, जो जूस है वो ड्राइ हो चुका है और गाजर भी थोड़ा सा फ्राइ हो गया है, इस टाइम पे मैं एाब यहाँ पे, शुगर एक चर दूगी, शुगर आप अपने इस साब से एक कीजिएैगा, किसी को जाड़ा मिठा पसंद है, किसी को कम हमेना थोड़ा हलका मीठा पसंद है वह जादा मीठा हमें पसंद नहीं है क्योंकि शुगर के बाद भी मैं यहाँ पे कुछ और चीज मिक्स करूंगी आप देखते जाओ गाजर के साथ मिक्स होके शुगर भी जब अपना पानी थोड़ा थोड़ा छोड़ने लगेगा उस टाइम पे हम यहाँ पे एड कर देंगे मिल्क मिल्क भी आप अपने अंदासे से मिक्स कीजिएगा मैंने एक काप मिल्क यूज़ किया है और साथ में मैंने add किया है condensed milk मतलब milk made यहाँ पे आप खोया भी add कर सकते हो कोई-कोई milk powder भी add करते हैं लेकिन मैं इस तरह से ही बनाती हूँ और मुझे तो ये वाला recipe बहुत पसंद है आप try किजिएगा तीन से चार मेनी ढखके पकाने के बाद जब गाजर से घी छोड़ जाएगा उस टाइम पे हम ड्राइफूर सेट कर देंगे यहाँ पे मैंने लिया है almonds, काजू और पिस्ता और थोड़ा सा इलाइची powder मार्केट में मैं इलाइची powder ढून रही थी एक मुझे मिला लेकिन 500 रुपीज का सो मैं घर आके इलाइची के जो दाने है उसको crush करके इलाइची powder बना लिया बाबा इन सारी चीजों को दो मिनित के लिए मैं ढखके पकाऊंगी बस हो गया गाजर का हलवा रेदी और आज लांच में मैंने जो कुछ बनाया था वो थोड़ा थोड़ा था तो इसलिए डिनर के लिए मैंने अलग से कुछ साधा नहीं बनाया था बट डिनर के बाद वाली जो ये अट्रक्शन है ना वो सबको बहुत बढ़िया लगा गर्मा गर्म सर्फ कर दो ऐसे फिर आप भी बनाओ और एंजॉय करो गाजर का हल्वा आभी ये रेड वाला गाजर मिलेगा नहीं ना वो बोल रहे था आइस्पिल के साथ बहुत अच्छा लगता है तो ट्राइब करूंगी एक बढ़ और बनाने के लिए बट ये बहुत अच्छा बना है टेस्टी बना है स्मेल बहुत अच्छा रहा है थोड़े से घी कम डाला था मैंने आप भी ट्राइब करो बनाओ चलो मिल्ति हूँ आप सिग नहें लोग में तब तब करे लिए बाई बाई